हेलो फ्रेंड्स, क्या आपके क्रोटन प्लांट्स भी बिल्कुल सूख रहे हैं, डाइंग अवस्था में पहुंच गए हैं, पत्तियां खराब हो रही हैं, ग्रोथ बिल्कुल नहीं है, पौधा बिल्कुल खाली खाली सा लग रहा है? तो बिल्कुल मत घबराइए, मैं आपको बताऊंगी बिल्कुल सिंपल सी चीज़, वो आप अपने गमले में डालेंगे तो पौधा जो है दिन दुगनी रात चौगनी ग्रोथ करेगा। काफ़ी अच्छा डिफरेंस देखने को आपको मिलेगा। पौधा सिर्फ हेल्दी ही नहीं, ग्रोथ में भी तेज़ी होगी, पौधा डोरमेंसी में नहीं जाएगा, बल्कि विंटर में भी अच्छी ग्रोथ करेगा। तो दोस्तों, आपका अपने ही gardening channel gardening with moms में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों ये देखिए, ये भी एक क्रोटन का ही प्लांट है। इसकी कई सारे वैरायटीज़ आते हैं। आगे वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगी कई सारे वैरायटीज़। काफ़ी कलरफुल होते हैं इसके पत्ते, फूल नहीं आते हैं लेकिन फूलों की कमी भी महसूस नहीं होती है। रखने की जगह पर इनका पत्तों का जो कलर है वो डिपेंड करता है, कहाँ रखें तो कैसा कलर आएगा वो भी मैं आपको बताऊंगी। ये देखिए, ये अलग वैरायटी का क्रोटन का प्लांट है, इसमें देखिए डिफरेंस, और एक दूसरा मेरा क्रोटन का प्लांट है उसमें देखिएगा आप डिफरेंट, सिर्फ एक खाद का फ़र्क है। उस खाद को मैंने इस गमले में डाला, गमले का साइज भी बिल्कुल सेम है, लगाने का दिन भी बिल्कुल एक है, लेकिन इसमें ग्रोथ जो है आप डबल देखेंगे। पौधा काफ़ी बुशी है और ये जो मेरा प्लांट है पौधा भी सेम दिन लगा हुआ है, पॉट का साइज भी सेम है, लेकिन इसकी ग्रोथ आप देखिए स्लो हो रही है और पौधा बिल्कुल खाली खाली सा लग रहा है। तो ऐसा क्यों हुआ, ऐसा मैंने क्या डाला और इसमें मैंने नहीं डाला, तो वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी। ये दूसरी वैरायटी का क्रोटन है, ये देखिए ये भी अच्छे से ग्रोथ कर रहा है, लेकिन अभी इसका साइज़ थोड़ा छोटा है क्योंकि अभी मैंने कुछ ही दिन पहले इसे रेनी सीजन में ही लगाया है। इसके कई सारे कटिंग्स भी मैंने तैयार किए हुए हैं, कटिंग से भी आसानी से ग्रो हो जाता है, लेकिन यहाँ पर मैं आपको कटिंग लगाना नहीं बताऊँगी, उसके लिए सेपरेट वीडियो है, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। यहाँ देखिए, ये है हमारा क्रोटन का प्लांट जो कि काफ़ी बीमार लग रहा है। पत्तियाँ इसकी ख़राब हो रही हैं, पत्तियाँ मुड़ी हुई हैं, कटी फटी हैं और कुछ पत्तियाँ तो बिल्कुल सूख सूख करके गिर जा रही हैं। तो पहले मैं आपको बता दूं, कई कारण हो सकते हैं इस प्लांट का ख़राब होने का। पहला कारण है तेज़ धूप में रखना, डायरेक्ट सनलाइट में, ओवर वाटरिंग, अंडर वाटरिंग। दूसरा कारण हो सकता है पौधे में न्यूट्रिशंस की कमी, मिट्टी का उपजाऊ नहीं होना। और तीसरा है सबसे इम्पोर्टेंट, रखने का जगह आपका क्या है। इसे सबसे अच्छा ब्राइट स्पेस लगता है, न ज़्यादा वहाँ धूप हो न ज़्यादा छाँव हो। वहाँ पर इसे बस सुबह की हल्की धूप लगे दो से तीन घंटे, तो इसकी पत्तियों का कलर काफ़ी खिल करके आता है, मल्टी कलर में तब्दील हो जाता है। तो वो आप अपने प्लांट के ऊपर गौर करेंगे कि आप अपने प्लांट को कहाँ रखे हैं, पानी कैसे दे रहे हैं, कोई खाद वगैरह देते हैं कि नहीं, मिट्टी उपजाऊ है कि नहीं, इन सब बातों का आप ख्याल रखेंगे। वैसे इस वीडियो में मैं कोशिश करूँगी कि जितने भी प्रॉब्लम्स है सबको मैं कवर कर पाऊँ। तो ये देखिए, मिट्टी में मैंने अंडे का छिलका कुछ दिन पहले डाला था, लेकिन कोई ख़ास फ़ायदा नहीं हुआ। दूसरा प्लांट मैं दिखा दूं, इसके पत्ते तो बिल्कुल सही है, लेकिन नीचे से ये बिल्कुल खाली होता जा रहा है। ऊपर में जैसे जैसे न्यू शूट्स आते हैं नीचे वाले सूखते चले जाते हैं। तो ये भी एक हेल्दी प्लांट की पहचान नहीं है। पत्ते इसके बिल्कुल बढ़िया है, क्योंकि इसमें नए पत्ते आए हैं, रेनी सीजन में मैंने इसके ऊपर से प्रूनिंग कर दी थी, लेकिन नीचे में जो है अभी तक कोई न्यू शूट्स नहीं आ रहे हैं, पौधा नीचे से बिल्कुल खाली है। तो इन दोनों प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हम कैसे करें, आज ये मैं आपको बताती हूँ। तो दोस्तों, जितने भी इसके ख़राब लीव्स वगैरह हैं उन सभी लीव्स को आपको पहले हटा देना है। ज़रूरत पड़े तो ऊपर से हार्ड प्रूनिंग भी करके सारे लीव्स को एक ही बार में हटा दें अगर ज़्यादा पौधा ख़राब है तो, या फिर इस तरीके से चुन चुन करके जो ब्रांच या लीव्स ख़राब हैं उन्हें बस आप हटा लें, लेकिन थोड़ी बहुत प्रूनिंग आप ज़रूर करें। उससे क्या होता है कि पौधे में न्यू शूट्स आते हैं। जैसे जैसे न्यू शूट्स आते जाएंगे मैं इन पुराने पत्तों को भी धीरे धीरे करके हटाते जाऊंगी। तो इस तरीके से क्या होगा, पौधा धीरे धीरे बिल्कुल नया हो जाएगा, नए पत्ते आएंगे बिल्कुल हेल्दी, जैसे मैंने आपको इससे पहले वाले प्लांट में दिखाया। एक ही बार में कोशिश करें कि सारे पत्तों को मत हटाइए, क्योंकि पत्तों का काम है खाना बनाना पौधे के लिए, इसलिए आप कोशिश करें कि कुछ पत्तों को रहने दें। वैसे अगर बहुत ही ज़्यादा पौधा सूख रहा है, मुरझाया हुआ है, तो आप ट्रिमिंग भी इसकी पूरी तरीके से कर दें तो कोई दिक्कत नहीं है। तो ये देखिए, हमने डैमेज पत्ते और ब्रांचेस को हटा लिए हैं। इसके बाद हम थोड़ा कर लेते हैं मिट्टी की गुड़ाई। मिट्टी की गुड़ाई करने से मिट्टी की जो उर्वरक क्षमता है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है और मिट्टी जो है उपजाऊ भी बन जाती है। मिट्टी में आप कोशिश करें कि ज़्यादा ईंट पत्थर ना मिलाएं, अगर हैं तो आप उसे अलग कर लें। ये जड़ों को डेवलप करने में बहुत दिक्कत करती हैं। जड़ें अगर अच्छे से डेवलप नहीं हो पाएगी तो आपका प्लांट मिट्टी के ऊपर भी हेल्दी नहीं रह पाएगा। तो कोशिश करें जड़ें हमेशा स्वस्थ और हेल्दी बने रहें। तो मिट्टी की गुड़ाई करने से ऑक्सीजन मिलती है जड़ों को, एयर मिलता है जड़ों को, जिससे जड़ें जो है काफ़ी अच्छा महसूस करती हैं, तो वो जल्दी जल्दी डेवलप करती हैं। तो मिट्टी की गुड़ाई को इग्नोर बिल्कुल ना करें। मिट्टी की गुड़ाई जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रोसेस है पौधे को हेल्दी बनाने के लिए। कोई खाद नहीं भी डाल रहे हैं तो मिट्टी की गुड़ाई आप लगातार हर हफ्ते दस दिन पंद्रह दिन में करते रहें। दोस्तों, अगला हमारा जो काम है वो है हल्दी डालना। लेकिन हल्दी तो हम डालेंगे ही, लेकिन हल्दी में एक और चीज़ हम मिलाएंगे, उन दोनों का मिक्सचर हम डालेंगे अपने प्लांट्स के ऊपर, मिट्टी के ऊपर। तो उन दोनों से क्या होगा, हल्दी में एक क्षमता है, एंटीबायोटिक होती है, एंटीफंगल होता है, जो पौधे में जड़ों में किसी भी प्रकार का अगर फंगस वगैरह है, बीमारी है, कमी है, तो वो दूर करता है। और ये है कॉडंग केक, जिसे उपले कहते हैं, गोबर की खाद भी कहते हैं। तो इस तरीके से कंडे भी इसको कहते हैं। तो इसका उपयोग हमें करना है पौधे को तेज़ी से ग्रोथ करने के लिए। विंटर में डोरमेंसी में ना जाए तो इससे बढ़िया उपाय आपको नहीं मिलेगा। इसमें नाइट्रोजन की भरपूर मात्रा होती है, तो पौधे में जितने भी पोषण की कमी है वो इस कंडे से दूर हो सकता है। और पौधे में जो अगर कोई बीमारी नहीं रहेगी तो पौधा जो है ज़बरदस्त तरीके से ग्रोथ करता है। तो हमें बस इसका आधा टुकड़ा ही चाहिए दो गमले में डालने के लिए, बहुत ज़्यादा भी इसे नहीं डालना है, नहीं तो ये पौधे को जला सकता है। और ध्यान रहे कि ये जो गोबर की खाद है ये कम से कम एक साल पुरानी होनी चाहिए।
तो इस प्रकार से इसे चूर कर लेना है किसी भी चीज़ से। तो ये देखिए, चूर करने के बाद इतनी क्वांटिटी हमें मिली, आधा आधा हमें कर लेना है दोनों पॉट्स के लिए। तो दोस्तों इस तरीके से इसको ज़्यादा नहीं चूर करना है, मिट्टी में जाने के बाद ये अपने आप ही डिकम्पोज हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने फिर से आ गए अपने गमले के पास और उसके बाद जो है ये हमें एक मुट्ठी जितना इसे इस गमले में डाल देना है। गमले का साइज अगर मैं आपको बताऊं तो ये 10 से 12 इंच का गमला है। तो एक मुट्ठी इसके लिए गोबर की खाद इनफ है। आप चाहें तो इसे ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं, ऑफलाइन भी ये काफ़ी आसानी से मिल जाता है। इस प्रकार आप इसको डालेंगे, उसके बाद आप हल्दी डालेंगे। हल्दी की क्वांटिटी देखिए बिल्कुल 1/4 है एक टीस्पून की। उसके बाद आपको दोनों चीज़ों को अच्छे से मिट्टी में मिला लेना है। हल्दी कैसे काम करता है, गोबर के कंडे कैसे काम करते हैं, मैंने आपको बता दिया काफ़ी डिटेल में। हल्दी एक ऐसी चीज़ है, बहुत ही मामूली सी चीज़ है, हर घर में पाई जाती है, लेकिन इसकी जो गुणवत्ता है उसको आप मामूली मत समझिए। कोई भी प्लांट आपका बीमार है, हल्दी मिट्टी में आप मिक्स कीजिए, उसके बाद आप पौधे में फ़र्क देख पाएंगे। दोस्तों एक काम हमारा अभी बहुत ही ज़रूरी है, वो मैं करूँगी इसका ट्रीटमेंट करने के बाद, जो हमारा नीचे से प्लांट बिल्कुल खाली था उसका ट्रीटमेंट। तो इसमें जो है कई बार ऐसा भी होता है पौधा अनहेल्दी हमारा तब होता है जब उसी पॉट में हमने कई और प्लांट्स लगा रखे थे। तो इस पॉट में मैंने जो है पर्पल हार्ट लगा दिया था और पर्पल हार्ट देखिए काफ़ी बड़ा हो गया था, पूरे गमले में कवर हो गया था। तो मिट्टी की जितनी भी न्यूट्रिशंस हैं सारा पर्पल हार्ट ले जा रहा था, क्रोटन्स को कुछ मिल ही नहीं रहा था। तो प्रूनिंग करने की वजह से इसमें जितनी बची खुची शक्ति थी तो इसने कुछ अपने नए शूट्स निकाले, जो पत्तियां आपको अच्छी लग रही हैं, लेकिन फिर ये बढ़ नहीं रहा, नीचे से खाली होता जा रहा है क्योंकि सारी न्यूट्रिशंस पर्पल हार्ट की तरफ जा रही है। तो इसीलिए इस तरीके का गलती मत कीजिएगा। पौधा अगर आप लगा रहे हैं तो एक पॉट में एक ही टाइप का पौधा लगाने की कोशिश करें। मिट्टी देखिए काफ़ी अच्छी है, मिट्टी में कोई प्रॉब्लम नहीं है। पॉसिबल है तो कम से कम इसे एक दिन के लिए पूरी तरीके से धूप में छोड़ दें ताकि इसमें जो कोई फंगस है, कीड़े मकोड़े हैं हार्मफुल, वो दूर हो जाए। उसके बाद जो बची हुई एक मुट्ठी जो गोबर की खाद थी वो हमने डाला और एक चम्मच हल्दी, आधा चम्मच हल्दी। इसमें भी वही चीज़ आपको डालनी है, कोई अलग से नहीं डालना है। इसके अलावा अगर आपका प्लांट किसी और तरीके की बीमारी से ग्रसित है तो भी आप यही उपचार कीजिएगा, जल्द ही आपको अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो यही पॉट में काफ़ी बड़ा सा मेरा 14 इंच का ये पॉट है, इसी में मैं इस प्लांट को लगाऊंगी और जल्द ही मैं आपको रिज़ल्ट भी दिखाऊंगी कि काफ़ी बढ़िया रिज़ल्ट आपको दोनों प्लांट्स को देखने को मिलेंगे। तो इस तरीके से मिट्टी थोड़ी सी आपको भरनी है, उसके बाद इसे रखना है अंदाज से अपने पॉट के हिसाब से। उसके बाद ऊपर से फिर इसी मिट्टी को हमने डाल देना है। मिट्टी में खाद वगैरह जैसे कंपोस्ट वगैरह मिला हुआ है तो मैं वो नहीं डाल रही हूँ, आप चाहें तो मिक्स कर सकते हैं।
देखिए, ये दोनों काम हमारा हो गया पॉट का। सबसे इम्पोर्टेंट काम, इतना करने के बाद रखने का जगह बहुत ही ज़्यादा मैटर करता है। और जितने भी हमने इसमें खाद वगैरह हल्दी डाली है उसको एक्टिवेट करने के लिए आपको इन सब कामों के बाद लास्ट में आपको भर करके पानी डालना है। पानी इतना डालना है कि नीचे ड्रेनेज होल से निकलना चाहिए, बॉटम तक पानी ज़रूर जाना चाहिए। तो इस तरीके से पानी दोनों पॉट में हमने डाल दिया है। डालने के बाद अब मैं इसे रखूँगी सेमी शेड एरिया में, बिल्कुल अंधेरे में भी मत रखिएगा, सेमी शेड एरिया में दोनों प्लांट्स को रखना है। ये जो दोनों काम लास्ट में हुए हैं ये काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं, मैटर करते हैं प्लांट्स को हेल्दी बनाने के लिए। डायरेक्ट सनलाइट में मत रखिएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में जो आएगी परसों। तब तक के लिए bye, take care, happy gardening.